जब चले तू होता जिक्र, कोई तुझे देखे तो होती फिक्र। तू है तबाही, तू जुल्मों सितम, मर जाए हम तेरे पीछे सनम।
मत कर ऐसे ही मुझको मना, मैं भी किसी का ना अब तक बना। तेरी तारीफें मैं तुझको सुना दूं, मैं चल तेरे बारे में तुझको बता दूं।
ऐसा नशा है कि तुझ में ये बस जाने खुदा, एक बात से बे।
तो गाइज इस तरीके की वीडियो बनाने के लिए हमें काइनमास्टर का यूज़ करना होगा। काइनमास्टर को ओपन करिए। ऐसी cartoon video बनाने के लिए प्लस पर क्लिक करें। वीडियो किस लिए बना रहे हैं? cartoon video यूट्यूब के लिए बना रहे हैं तो सिक्सटीन रेशियो नाइन को सेलेक्ट करिए। अगर इंस्टा वगैरह, स्टोरी वगैरह या स्टेटस वगैरह बनाने के लिए कर रहे हो तो नाइन रेशियो सिक्सटीन वाला सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पर ये सेलेक्ट करूँगा क्योंकि यूट्यूब के लिए बना रहे हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद में आपको बैकग्राउंड सेलेक्ट करना होगा। ये आपका cartoon video किस तरीके से दिखना चाहिए, कौन सा सीन होगा, कौन सा बैकग्राउंड होगा, ये बनाने से पहले आपके दिमाग में वो सीन, cartoon video का सीन आपके दिमाग में होना चाहिए। जैसे कि मेरे दिमाग में है तो वो सीन मैं बनाना चाहता हूँ। उसके लिए मुझे चाहिए बैकग्राउंड में एक स्काई, स्काई चाहिए। तो मैं यहाँ पर एक photo download कर रखा हूँ स्काई की, मैंने वो यहाँ पर ऐड कर दिया। आप देख सकते हैं। मैं इसे तीस सेकंड तक बढ़ा लेता हूँ, लगभग जितना हमारा ये वीडियो का सीन होने वाला है। या पच्चीस सेकंड मैंने बढ़ा लिया। अब मैं इसे फुल स्क्रीन कर लेता हूँ जूम करके। यहाँ पर इस तरीके से जूम कर लिया मैंने, ओके, और यहाँ पर डन कर देता हूँ। अब ये फुल स्क्रीन हो गया है। अब मुझे यहाँ पर फिर से लेयर पर क्लिक करना है, मीडिया पे जाना है। इसके बाद में एक और इसके नीचे ज़मीन लगानी है मुझे, आसमान के नीचे ज़मीन भी होती है तो वो ज़मीन ऐड करनी है। आप चाहो तो बहुत तरीके की गूगल पे PNG सर्च कर सकते हो, PNG नेचर इमेज, बहुत सारी आपके ऐसी मिल जाएंगी। तो यहाँ पर मैंने ये सेलेक्ट किया, ये एक PNG है, आप जैसा कि देख पाओगे ये एक PNG है। तो मैं इसे जूम करके इसको यहाँ पर ऐसे कैसे फिट कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ पर आप देखोगे अभी हमें ये ठीक है, ये हमारा बैकग्राउंड तैयार हो चुका है। मतलब इस बैकग्राउंड में हम हमारे कार्टून को, जो कर-, कार्टून करैक्टर है उसे मूव करवाएंगे। इसके लिए मैंने बहुत सारी, आ, रिसर्च करने के बाद में बहुत सी वीडियो क्लिप मिली जहाँ से मैं इस कार्टून करैक्टर को यहाँ पर डाल सकता हूँ। तो यहाँ पर क्या करना है, सिंपली लेयर पर क्लिक करना है और मीडिया पर जाना है। मीडिया पर जाने के बाद में मैंने ग्रीन स्क्रीन वीडियो download कर रखी है, तो मैं चलिए वो यूज करता हूँ।
उसको मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, यहाँ पर हमने वो सेलेक्ट कर लिया ग्रीन स्क्रीन। अब सबसे पहले मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ क्रोमा की में जाकर इसका जो ग्रीन ग्रीन कलर का बैकग्राउंड है वो हटाऊंगा। इसके लिए क्रोमा की में गया और इसे अनेबल कर देता हूँ। जैसे अनेबल करूँगा, जो सबसे ज़्यादा वाइट वाइट कलर हो रहा है वो मान लीजिए हट जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जो ज़्यादा वाइट हो रहा है इस तरीके से वो हट रहा है। तो हमें इस तरीके से इसे एडजस्ट कर लेना है आगे पीछे करके। जो हमारा करेक्टर है वो ऐसे कैसे रहना चाहिए। इसके लिए आप यहाँ पर नीचे आओगे, की कलर में जाओगे और ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर एडजस्ट करना होगा। तो यहाँ पर ये लड़की आपको हाईलाइट होती हुई दिखाई दे रही होगी ऐसे ब्लैक कलर में। इसका मतलब है ये बिल्कुल सही है। ओके, अब आप देखोगे, ये देखिए। ओके, अब हमें थोड़ा रियलिस्टिक बनाने के लिए थोड़ा इसे एडजस्ट करेंगे इस तरीके से यहाँ पर। ओके, इस तरीके से। अब ये लड़की चल रही है, वॉकिंग कर रही है, तो हम क्या करेंगे, इस यहाँ की का एक बटन होगा, इसका इस्तेमाल करेंगे और यहाँ से इसको थोड़ा इधर लेके जाएंगे यहाँ पर। ओके, डन। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर ये चलती हुई दिखाई दे रही है। ओके, अब हमें क्या करना है, यहाँ पर अभी और भी रियलिस्टिक बनाना है। इसके लिए आपको लेयर पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैं मीडिया में जाता हूँ और एक PNG घास वाली सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसको इस तरीके से सेलेक्ट करूँगा यहाँ पर और इसे थोड़ा नीचे करता हूँ। इससे ऐसा लगेगा कि जैसे यहाँ पर फूल उग रहे हैं, घास उग रही है और ये उसके बाद में है, तो थोड़ा रियलिस्टिक लगेगा। और मैं इसको फुल कर देता हूँ, आगे तक बढ़ा देता हूँ। साथ में अब यहाँ पर मुझे थोड़ा सा बटरफ्लाई वगैरह उड़ानी है, तो यहाँ पर मीडिया भी जाता हूँ और यहाँ पर एक और ग्रीन स्क्रीन वीडियो हम यहाँ पर डालते हैं बटरफ्लाई का। ओके, इसको थोड़ा सा आगे कर लेता हूँ और इसको फुल स्क्रीन पर कर लेता हूँ और यहाँ पर ये क्रोमा की पर जाता हूँ, अनेबल कर देता हूँ। इसके बाद में आप देखोगे तो इस तरीके से ये लग गया। अब मैं इस पर ऑडियो लगा सकता हूँ या गाना लगा सकता हूँ। आपका सीन तैयार है। अब मैं यहाँ पर बैकग्राउंड सॉन्ग पर लगा देता हूँ। इसके लिए पहले वाले बैकग्राउंड को म्यूजिक था उसको मैं म्यूट कर देता हूँ और नया सॉन्ग इसमें लगा देता हूँ। कोई भी आपके हिसाब से, आप जो आपको आपके सीन के हिसाब से लगे वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। ओके, इसके बाद में जैसे आप बैकग्राउंड म्यूजिक वगैरह लगा दें, इसके बाद में एक्सपोर्ट पर क्लिक करें और ये वीडियो आपका एक्सपोर्ट हो जाएगा आपकी गैलरी में। Thank you. इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे Technical Pariwar को सब्सक्राइब करिए और फिर मिलेंगे नए वीडियो में। धन्यवाद।